हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास एट का चैप्टर नंबर टू, उसकी एक्सरसाइज 2.4, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है Amina thinks of a number and subtract five upon two from it. Amina ने एक नंबर सोचा और उसमें से फाइव अपॉन टू को माइनस कर दिया और जो आंसर आया उसको एट से मल्टीप्लाई कर दिया। अब मल्टीप्लाई करने के बाद जो आंसर आ रहा है, जो उसने नंबर सोचा था वो थ्री टाइम आ रहा है, तो वो नंबर क्या है हमें वो बताना है। तो हमें वो नंबर तो पता ही नहीं है क्या है, तो हम इसको क्या मानेंगे, let let the required number, let the required number be x. ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारी इक्वेशन क्या बनेगी कि एक नंबर अमीना ने सोचा, उसमें से उसने फाइव अपॉइंट टू को सब्ट्रैक्ट किया और उससे उसने एट को मल्टीप्लाई किया और जो उसका आंसर आ रहा है, जो उसने नंबर सोचा था उसका वो थ्री टाइम है। ये हमारी इक्वेशन बन गई। एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे, एट को एक्स से पहले मल्टीप्लाई कर लेंगे, एट एक्स आ जाएगा, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, टू फोर, टू फोर जा एट आएगा ना। देखो हमने इसको क्या करा, आप इसको दो तरीके से कर सकते हो। एक तो मैंने इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया, एट को एक्स से किया तो एट एक्स। अब एट को हमने माइनस फाइव अपॉइंट टू से भी तो मल्टीप्लाई करना है ना, तो एट को जब माइनस फाइव अपॉइंट टू से मल्टीप्लाई किया तो एक कट गया, टू वन जा टू, टू फोर जा एट। अब यहाँ पे फोर और यहाँ पे है माइनस फाइव, और फोर और माइनस फाइव आपस में क्या हो जाएंगे, अब मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे माइनस का ट्वेंटी आ जाएगा इक्वल थ्री एक्स, क्योंकि फोर फाइव जा ट्वेंटी और माइनस का साइन है हमारा बड़ी इसके साथ माइनस फाइव के साथ, तो थ्री एक्स आ गया। अब हम एक्स एक्स वाले एक साइड कर लेंगे, eight x minus three x, इधर पॉजिटिव इधर आके नेगेटिव हो गया और ये माइनस ट्वेंटी इधर आके हमारा पॉजिटिव हो गया। ठीक है, तो दोनों को माइनस किया, फाइव एक्स इक्वल ट्वेंटी, ये मल्टीप्लाई हो रहा है, अब हमारा ये डिवाइड हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा फोर, एक्स की वैल्यू क्या आ गई फोर। ठीक है, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है, a positive number is five time another number. एक पॉजिटिव नंबर है वो अनदर किसी और नंबर का फाइव टाइम है। ठीक है, if twenty one is added to both the number, अगर उन दोनों नंबर्स के अंदर हम ट्वेंटी वन को ऐड कर देते हैं, then one of the new number become twice the other new number. अब जो नंबर ट्वेंटी वन ऐड करने के बाद जो एक नया नंबर आएगा वो अदर न्यू नंबर के क्या होगा, then one of new number become twice the other number, वो अदर नंबर का ट्वाइस होगा। व्हाट आर द नंबर, वो नंबर क्या है, देखो यहाँ पे एक बार फिर समझ लो, एक पॉजिटिव नंबर है, एक positive number is five time another number. इस अनदर नंबर, ये हमें अनदर नंबर ही पता करना है। एक जो पॉजिटिव नंबर फाइव टाइम है अनदर नंबर, यानी कि इसका फाइव टाइम, अगर हम इसको एक्स मानते हैं तो इसका फाइव टाइम हमारा हो जाएगा फाइव एक्स। फिर हमें क्या करना है, इस अनदर नंबर में और इसमें दोनों में ही हमें ट्वेंटी वन को ऐड करना है, और ट्वेंटी वन ऐड करने के बाद जो हमारा नंबर आएगा वो अदर नंबर से ट्वाइस होगा, डबल होगा। तो वो नंबर क्या है, ठीक है, तो हम इसको मान लेंगे Let the numbers be, एक को हमने एक्स मान लिया और दूसरा उससे क्या है, फाइव टाइम है, इसका अनदर नंबर का क्या था, फाइव टाइम, तो दूसरा क्या हो गया, five x, five into x five x. अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन दोनों में हमें क्या करना है, ट्वेंटी वन को प्लस करना है। तो हमने पहले एक्स में ट्वेंटी वन प्लस कर लिया और यहाँ पे फाइव एक्स में भी ट्वेंटी वन प्लस कर दिया, ठीक है। तो उन्होंने बोला है कि यहाँ पे जो क्या बोला गया था कि जो आंसर आएगा वो क्या है, ट्वेंटी वन ऐड करने के बाद जो आएगा वो जो है, जो एक न्यू नंबर होगा वो ट्वाइस होगा अदर नंबर का, ठीक है। तो जब हमने इसमें ट्वेंटी वन प्लस किया तो इसका जो है ये क्या होगा, ट्वाइस होगा, डबल होगा, अदर नंबर का ये क्या है, ट्वाइस है। तो टू एक्स मल्टीप्लाई कर देंगे, प्लस ट्वेंटी वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, forty two, five x plus twenty one, x x वाले साइड में कर लेंगे, ये पॉजिटिव है, इधर आके क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, और यहाँ पे ट्वेंटी वन इधर पॉजिटिव है तो इधर आके नेगेटिव हो जाएगा। दोनों को माइनस करेंगे, minus three x, twenty one minus forty one कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी वन, बड़ी डिजिट के साथ माइनस का साइन है, दोनों माइनस हमारे, माइनस से माइनस हमारा कट जाएगा, तो बचेगा क्या हमारा एक्स, इधर क्या हो रहा है मल्टीप्लाई, इधर आके हो जाएगा हमारा डिवाइड, आ गया सेवन, एक्स की वैल्यू आ गई सेवन, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर तो हमारा वही हो गया seven, first number equal x कितना हो गया सेवन, और सेकंड नंबर क्या था उसका, फाइव टाइम ज्यादा था ना, तो सेकंड नंबर हो गया एक्स इन फाइव एक्स था, फाइव एक्स यानी, यानी कि five into seven equal thirty five, thirty five हो गया सेकंड नंबर, ठीक है। थर्ड देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे। Sum of the digits of two digit number is nine. Sum of the digit यानी कि दो डिजिट नंबर है जिसको प्लस करके नाइन आ रहा है, यानी कि एक वंस की प्लेस पे होगा, एक टेंस की प्लेस पे होगा, टू डिजिट नंबर। अगर हम उसको प्लस करते हैं तो यहाँ लिखा है उसका जो आंसर है वो नाइन आ रहा है। Sum of the digit of two digit number is nine. When we interchange the digit, अगर हम वंस की जगह टेंस और टेंस की जगह वंस कर दें, it is found at the resulting new number, है ना, एक नया क्या मिल जाएगा, नया नंबर मिल जाएगा हमें, is greater than the original number. वो जो पहला नंबर है उससे बड़ा है, यानी कि अगर हम देखें तो नाइन से बड़ा होगा वो। दो डिजिट नंबर है, उन दोनों को प्लस करके नाइन आ रहा है, उन दोनों डिजिट को इंटरचेंज कर दें तो वो जो अब नया नंबर आएगा ना वो इससे पहले वाले नंबर से बड़ा होगा, ओरिजिनल नंबर से।
Is greater than the original number by seven what is two digit number. अच्छा, यहाँ पे जो ओरिजिनल नंबर बताया गया है वो है ट्वेंटी सेवन और वो जो है, अ, ट्वेंटी सेवन से ग्रेटर है नया number and what is the two digit number, तो वो दो डिजिट नंबर क्या है हमें इसमें वो बताना है। दोबारा से इस क्वेश्चन को समझ लेंगे हम करते करते साथ में। देखो, पहली बात तो हमें इसमें क्या ना-, निकालना है, एक नंबर निकालना है, टू डिजिट नंबर, ठीक है। हमें इसके अंदर टू डिजिट नंबर फाइंड करना है। तो लेट द यूनिट डिजिट, यानी कि जो वंस की प्लेस पे है अगर वो एक्स है तो टेंस की प्लेस पे क्या है, दो डिजिट नंबर है ना, तो एक वंस की प्लेस पे होगा एक टेंस की प्लेस पे होगा। तो टेंस की प्लेस पे कौन सा नंबर है भाई वो, अगर हमने वंस की प्लेस पे एक्स माना है तो टेंस की प्लेस पे क्या मानेंगे, नाइन माइनस एक्स। अब हमने नाइन माइनस एक्स क्यों माना, क्योंकि उन्होंने हमें बोला था कि वो दो नंबर को प्लस करके क्या आ रहा है, नाइन आ रहा है। मान लो अगर फाइव है एक और दूसरा अगर हमारा फोर है तो इन दोनों को प्लस करके नाइन आ रहा है। ऐसा उन्होंने हमें दिया नहीं है, हम समझने के लिए आपको एग्जाम्पल बता रही हूँ कि एक नंबर हमारा जो है, अ, फाइव प्लस फोर है तो उसको प्लस करके हमारा नाइन आ रहा है, ठीक है। एक वंस की प्लेस पे हो गया, एक टेंस की प्लेस पे हो गया, तो हमने वही चीज यहाँ लिखी है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमने वंस की प्लेस वाला तो इसको एक्स मान लिया, टेंस की प्लेस पे क्या होगा, अगर हम फाइव में से नाइन को माइनस कर दें, नाइन माइनस फाइव तो हमारा फोर आता है ना, तो यही हमने यहाँ किया, एक्स में से जो हमारा आंसर था उसमें से हमने एक्स को ही माइनस कर दिया, तो ये हमारा हो गया वंस प्लेस, इसको हमने मान लिया टेंस प्लेस, ठीक है, समझ आया। तो ये हमने इसको मान लिया। अब ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल नंबर क्या है हमारा, टेन, टेन से हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे किसको, नाइन माइनस एक्स को। क्यों कर रहे हैं हम टेन से मल्टीप्लाई, क्योंकि ये टेंस की प्लेस पे है इसलिए टेन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये हमारे टेंस की प्लेस पे है। और एक्स को हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे, क्यों करेंगे, क्योंकि ये हमारा वंस की प्लेस पे है, ठीक है। ओरिजिनल नंबर निकालना है, तो इसको जब हमने टेन को नाइन से मल्टीप्लाई किया तो नाइनटी, टेन को एक्स से मल्टी किया, मल्ट-, अ, मल्टीप्लाई किया तो टेन एक्स आ गया, प्लस वन को एक्स से मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा, एक्स ही आएगा हमारा। अब एक्स एक्स वाले क्या है, प्लस माइनस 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 हो गया, टेन में से एक्स को माइनस करोगे तो क्या आएगा, नाइन एक्स आएगा, ठीक है। अब new number with digit interchange, अब नया नंबर जिसको हमने इंटरचेंज कर देना है, new number with digit interchange, interchange. अब इंटरचेंज क्या हो गया हमारा ये कि पहले हमने x को वन से मल्टीप्लाई किया था, हम इसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, और नाइन एक्स को हमने टेन से मल्टीप्लाई किया तो उसको वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों? क्योंकि अब नाइन एक्स को हम वन प्लेस मान रहे हैं और वन को हम टेन प्लेस, टेंस प्लेस मान रहे हैं, इंटरचेंज हो गया ना, तो टेन इंटू एक्स हो जाएगा plus one into nine minus x हो जाएगा। मल्टीप्लाई कर दो, टेन एक्स प्लस वन को नाइन से करोगे तो नाइन ही आएगा, वन को एक्स से करोगे तो एक्स ही आएगा। तो क्या आ गया, नाइन एक्स प्लस नाइन हो गया। ठीक है, अब हमारा according to question, according to question में एक्स की वैल्यू निकालनी होगी, तो हमारा है nine x plus nine equal हमारा आ गया ninety minus nine x plus twenty seven. क्यों हमने इसको प्लस ट्वेंटी सेवन किया यहाँ पे? क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा था कि जब हमने इंटरचेंज किया, when we interchange the digit, it is the found that the resulting new number is greater than the original number by twenty seven. तो ये किससे ज्यादा हो जाएगा? तो जब हमने यहाँ पे इंटरचेंज किया तो किससे ज्यादा है? ट्वेंटी सेवन से ज्यादा है। तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या करा, ओरिजिनल नंबर जो है यहाँ पे क्या लिखा है, ओरिजिनल नंबर से ट्वेंटी सेवन ज्यादा है। ठीक है, ये लिखा ना, is greater than the original number by twenty seven. तो ओरिजिनल नंबर हमने यहाँ पे कहाँ पे फाउंड किया है, ये हमारा ओरिजिनल नंबर हमने फाउंड किया है, ये हमने इंटरचेंज किया था। तो ओरिजिनल नंबर से ट्वेंटी सेवन ज्यादा है तो हमने यहाँ पे इसमें ट्वेंटी सेवन इसमें ओरिजिनल नंबर से ज्यादा कर दिया। तो ये हो गया नाइन एक्स प्लस नाइन। यहाँ पे हम ब्रैकेट ओपन करेंगे, ninety minus nine x plus twenty seven. अब यहाँ पे नाइन एक्स प्लस क्या है, नाइन। तो यहाँ पे हमारा ये जो है नाइन्टी और ट्वेंटी सेवन आपस में हो जाएँगे हमारे प्लस, तो आ जाएगा हमारा one one seven minus nine x. ठीक है, अब ये नाइन एक्स है और हमारा ये भी नाइन एक्स है, तो ये हमारा इधर माइनस है तो इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। और वन वन सेवन प्लस ये इधर प्लस का है तो इधर आके ये माइनस का हो जाएगा। दोनों को प्लस करेंगे एटीन एक्स हो जाएगा, दोनों को माइनस करेंगे वन हंड्रेड एट आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है तो वन हंड्रेड एट अपॉन में एटीन हो जाएगा। यहाँ मल्टीप्लाई और इधर आके डिवाइड हो जाएगा ना, दोनों को काटेंगे तो एटीन के टेबल से तो सिक्स आएगा। एक्स की वैल्यू आ गई हमारी सिक्स आ गई। ठीक है, अब हमने यहाँ पे जो है ना ओरिजिनल नंबर जो है उसकी जगह पे जो एक्स था, ओरिजिनल नंबर क्या है हमारा नाइनटी माइनस नाइन एक्स, यहाँ पे हम लिखेंगे ओरिजिनल नंबर क्या था, नाइनटी माइनस नाइन एक्स। तो नाइनटी की जगह नाइनटी माइनस नाइन एक्स की जगह क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, क्योंकि सिक्स जो है हमारा एक्स आया है। तो नाइनटी माइनस नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, दोनों को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, ninety minus fifty four thirty six. तो क्या आया हमारा ओरिजिनल नंबर यहाँ पे थर्टी सिक्स आया, जो कि हमारा क्या है ट्वेंटी सेवन से ज्यादा है।
क्वेश्चन नंबर फोर है, one of the two digit of a two digit number, one of the two digit of a two digit number is three time the other digit. If you interchange the digit of this two digit number and add the resulting number to the original number, you get 88. What is the original number? पहले आप इसकी ये लाइन देखिए, लिखा हुआ है one of the two digit of a two digit number is three time the other digit. अब इसका क्या मतलब है, देखो इसका मतलब है दो डिजिट का नंबर है, एक यूनिट प्लेस पे है, एक टेंस प्लेस पे, यानी कि एक वंस प्लेस पे है, एक टेंस प्लेस पे। तो फर्स्ट हम लिखते हैं लेट द यूनिट डिजिट या फिर वंस प्लेस डिजिट भी लिख सकते हो, जिसको हमने एक्स मान लिया। टू डिजिट नंबर है, उन्होंने हमें यहाँ पे ये बताया है, ठीक है, वो हमें टू डिजिट नंबर नहीं पता। तो लेट द यूनिट डिजिट क्या हो गई, एक्स। उसके बाद इन्होंने बोला है कि, अ, टू डिजिट नंबर है is three time the other digit, ठीक है। ये जो हमने अदर डिजिट मानी है वो हमारे जो वंस प्लेस पे नंबर आएगा वो इसका क्या है, थ्री टाइम है। The tens digit three x, ठीक है, ये इतना समझ आ गया। फिर से देखते हैं question, one of the two digit of two digit number is three times the other digit. एक दो डिजिट का नंबर है, एक जो नंबर है वो दूसरे नंबर से थ्री टाइम है। इतना समझ आ गया। If you interchange the digit, फिर अगर आप इन, इन डिजिट को इंटरचेंज करते हो, जैसे कि हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में भी किया था, इंटरचेंज करते हो the digit of is two digit number and add the resulting of the original number, you get eighty eight. जब हम इंटरचेंज करते हैं उसके बाद इसको हम प्लस करेंगे, जैसे कि हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में भी किया था, तो हमें एटी एट नंबर मिलेगा। तो वो जो ओरिजिनल नंबर है वो हमें फाइंड करना है, जैसे हमने इसमें भी किया है, सेम इसी तरीके से करना है। तो ये हमने पहले यूनिट प्लेस और टेंस प्लेस के दो नंबर जो है वो मान लिया। तो यहाँ पे अब हम करेंगे ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल नंबर। अब जो थ्री एक्स है ये हमारा टेंस की प्लेस पे है, इसलिए हम इसको टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, और जो एक्स है वो हमारा वंस की प्लेस पे है, इसलिए हम इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे। टेन को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी एक्स आ जाएगा, वन को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स आएगा, ठीक है। अब हम दोनों को प्लस कर देंगे तो थर्टी वन एक्स आ जाएगा। ये भी हमारा ये नंबर आ गया। अब हमें क्या करना है, इसको इंटरचेंज करना है। Now number with digits interchange. अब पहले हमने टेन को किससे मल्टीप्लाई किया था, थ्री एक्स से, लेकिन अब टेन को हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। टेन इंटू एक्स प्लस अब हम वन को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो आ जाएगा हमारा टेन एक्स प्लस वन को जब थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री एक्स ही आएगा, दोनों को प्लस कर दोगे तो थर्टीन एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब हमारे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन Thirty one x plus thirteen x. उन्होंने बोला था ना इन दोनों को प्लस करने पे, इन दोनों सम करने पे हमें क्या मिलता है, एटी एट मिलता है। ठीक है, तो दोनों को प्लस किया तो हमारा आ गया forty four x equal eighty eight आ गया। अब यहाँ पे इसके साथ क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, टू से कर दो, फोर्टी फोर टू जा एटी एट, एक्स क्या आ गया हमारा, टू आ गया। अब ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल नंबर निकालने के लिए बोला था, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ओरिजिनल नंबर थर्टी वन एक्स था तो thirty one into two sixty two, तो ओरिजिनल नंबर हमारा आ गया सिक्सटी टू। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, Shobu's mother present age is six time Shobu present age, यानी कि जो शोबू के मदर की एज है वो शोबू से सिक्स टाइम ज्यादा है। Shobu age five years from now will be one third of his mother present age. Shobu की जो एज पांच साल बाद, अब से लेके पांच साल बाद जो उसकी एज होगी ना, वो उसकी मदर की जो अभी प्रेजेंट एज है ना उसकी वन थर्ड होगी। तो what are their present age, तो उनकी जो प्रेजेंट एज है हमें इसके अंदर वही निकालनी है। तो पहले तो हमें यही नहीं पता कि शोबू की कितनी एज है, तो शोबू की एज को हम क्या मान लेंगे, Shobu present age be x years, x year जो है वो शोबू की एज है। Then Shobu's mother present age उससे सिक्स टाइम है, जितनी शोबू के ना उसका सिक्स टाइम हो गया सिक्स एक्स। ठीक है, अब जो शोबू की एज है, age after five year, five year के बाद कितनी एज होगी शोबू की, क्योंकि उन्होंने बोला था कितनी होगी, जितनी उसकी अब है उससे पांच साल ज्यादा होगी, है ना, जितनी उसकी अब एज है उससे उसमें फाइव प्लस कर देंगे तो पांच साल ज्यादा हो जाएगी शोबू की एज पांच साल के बाद। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जितनी शोबू की एज जो है यहाँ पे हमें दे रही है एक्स प्लस फाइव, वो होगी पांच साल के बाद वन थर्ड होगा किसका, जो उसकी अभी उसकी मदर की प्रेजेंट एज है। अभी हमने जो उसकी मदर की प्रेजेंट एज मानी थी वो सिक्स एक्स मानी है, तो पांच साल के बाद जो शोबू की एज है वो अभी जो उसकी मदर की एज है उसकी वन थर्ड है। समझ आ गई, क्वेश्चन में हमें यही बोला था। तो यहां पर हमारा क्या है, ये कट जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो एक्स प्लस फाइव यहाँ पे हो जाएगा हमारा टू एक्स।
ठीक है, तो x हमारा इधर आ जाएगा, x minus two x equal five, ये प्लस का है तो इधर आके माइनस का हो गया, x minus two x। तो यहाँ पे हमारा जो है, अ, दोनों को माइनस करेंगे तो माइनस एक्स आ जाएगा और यहाँ पे माइनस का फाइव है तो माइनस से माइनस हमारा कट जाएगा, तो x जो हमारा है वो आ जाएगा फाइव, यानी कि अभी जो शोभू की प्रेजेंट एज है वो है फाइव। ये चीज हमें क्लियर हो गई, तो हम यहाँ पे ये लिख देंगे Shobhu's present age equal five years, Shobhu's mother present age कितनी होगी, उसके सिक्स टाइम थी, सिक्स एक्स था, तो six into five thirty years, यानी कि जो शोभू की मदर की जो प्रेजेंट एज है अभी वो थर्टी इयर्स है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा question number five. Question number six देखेंगे। There is a narrow rectangular plot reserved for a school. एक नैरो रेक्टेंगुलर प्लेस है, प्लॉट है जो स्कूल के लिए है मोहाली विलेज में। उसकी जो लेंथ और ब्रेथ दे रखी है ना प्लॉट की, वो रेशियो में दे रखी है इलेवन रेशियो फोर, और उसका जो रेट दे रखा है पर मीटर रुपीज हंड्रेड की है वो। और पंचायत ने, जो गाँव का जो पंचायत है उसने बोला है कि सेवेंटी फाइव थाउजेंड लगेंगे इसको फाइनेंस करने में प्लॉट को। तो हमें उसका जो डायमेंशन निकालना है, उसकी लेंथ और ब्रेथ जो है हमें प्लॉट की निकालनी है। ठीक है, तो हमें इसके अंदर लेंथ और ब्रेथ हमें रेशियो में दे रखी है, तो हम लिखेंगे length the let the length be eleven x, let the breadth be four x. ठीक है, हमें पहले इसका क्या निकालना पड़ेगा, पैरामीटर। पैरामीटर जो है निकालेंगे तभी हमारी लेंथ और ब्रेथ आएगी। Two into L plus B का फॉर्मूला है, टू की जगह टू, लेंथ हमने क्या मानी इलेवन एक्स और ब्रेथ हो गई हमारी फोर एक्स। ठीक है, दोनों को हमने क्या कर दिया प्लस फिफ्टीन एक्स हो गया। यहाँ पर जो है ये दोनों मल्टीप्लाई हो गए, थर्टी एक्स हो गया। ये तो हमारा आ गया इसका पैरामीटर। ठीक है, अब हम देखते हैं कोस्ट, कोस्ट ऑफ फाइनेंसिंग कितना बोला है पंचायत ने, सेवेंटी फाइव थाउजेंड बोला है। तो जो हमारा पैरामीटर आया थर्टी एक्स पूरा का पूरा, और सौ रुपए पर मीटर जो है उसकी कॉस्ट है हंड्रेड है ना पर मीटर, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। यहाँ पे हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आता है थ्री थाउजेंड एक्स, ठीक है, equal seventy five thousand. X की वैल्यू निकालनी है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड इक्वल में थ्री थाउजेंड, तीन जीरो से तीन जीरो कट जाएँगी, थ्री से काट दो, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, एक्स आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब हम इससे अपनी लेंथ और ब्रेथ निकाल सकते हैं।
लेंथ 11x थी तो 11 into twenty five two seventy five metre हो गया। ब्रेथ कितनी थी? 4x, तो 4 इंटू ट्वेंटी फाइव हंड्रेड मीटर हो गया। ठीक है, तो लेंथ आ गई 275 मीटर और ब्रेथ आ गई 100 मीटर। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 7 देखेंगे। Hasan buys two kind of cloth material for school uniform. Hasan दो तरह का कपड़ा लेके आया स्कूल यूनिफॉर्म के लिए। Shirt material that cost 50 metre है, शर्ट का कपड़ा की जो कॉस्ट है, ट्राउजर की जो कॉस्ट है वो 90 मीटर, रुपीज 90 पर मीटर है। For every 3 metre of the shirt material he buy 2 metre of the trouser material. He sales the material at 12% and 10% profe-, uh, prof-, profit respectively. His total sale is 36,600. How much the trouser material did he buy? अब उसने हर 3 मीटर शर्ट के मटेरियल के ऊपर उसने 2 मीटर जो है वो ट्राउजर का मटेरियल खरीदा। He sales the material at 12% profit. उसने जो है 12% प्रॉफिट एंड 10% प्रॉफिट जो उसको जो है उसने जब उसने उसको बेचा ना तो उसको 12%, अ, जो है वो शर्ट पे प्रॉफिट हुआ और 10% उसको ट्राउजर पे प्रॉफिट हुआ। तो टोटल उसने जो कमाए हैं वो 36,600 रुपीज उसने अर्न किए हैं। तो how much trouser material did he buy, तो उसने ट्राउजर का जो मटेरियल है वो कितने का खरीदा हमें वो बताना है। ठीक है, तो पहले हम लिख लेते हैं लेट, क्योंकि हमें दोनों का ही जो है ना let shirt material, shirt material हम क्या लिखेंगे थ्री एक्स। थ्री एक्स क्यों लिखेंगे, क्योंकि हमें क्या दे रखा है फॉर एवरी 3 मीटर, है ना, हमें दे रखा है फॉर एवरी 3 मीटर, है ना, तो हम लिखेंगे थ्री एक्स शर्ट के लिए लिखा हुआ है। Let trouser material two X, two X क्यों लिखा, क्योंकि क्या लिखा हुआ है यहाँ देख लेते हैं। यहाँ लिखा है for every 3 metre of the shirt material he buy 2 metre of trouser. ठीक है, तो ट्राउजर के लिए हम क्या लिखेंगे टू एक्स मीटर। अब cost price, cost price of shirt material, क्योंकि उन्होंने हमें पर मीटर के कॉस्ट तो दे ही रखी है। थ्री एक्स अगर उसने खरीदी है शर्ट तो पर मीटर कितनी है 50 की, तो कितने की शर्ट खरीद ली उसने वन फिफ्टी एक्स की, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो इसका शर्ट का आ गया हमारा। अब हम देखते हैं cost price of ट्राउजर मटेरियल कितना है? टू एक्स और पर मीटर कितना है? नाइन्टी तो कितना हो गया? One eighty x rupees rupees ठीक है? अब हमें देखते हैं प्रॉफिट सेल ऑफ़ एसपी मतलब कि selling price selling price of shirt material hundred जो उसका फॉर्मूला है हंड्रेड प्लस प्रॉफिट अपॉन में हंड्रेड इंटू जो भी कॉस्ट प्राइस है। ये हमने फॉर्मूला लगा दिया। हंड्रेड की जगह हंड्रेड आ गया। प्रॉफिट कितना है? ट्वेल्व परसेंट अपॉन में हंड्रेड कॉस्ट प्राइस कितना है शर्ट का? वन फिफ्टी एक्स यहाँ पे हमारा देखो, दोनों को प्लस कर दो पहले। वन वन टू अपॉन में हंड्रेड हो जाएगा। इंटू है वन फिफ्टी एक्स ज़ीरो से ज़ीरो हमारा कट जाएगा। टू से काट लो। टू यहाँ पे फाइव से काट लो, यहाँ से पहले फाइव से काटो। फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन आ जाएगा। फिर टू से काट लो, टू वन जा टू टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व। तो फिफ्टी सिक्स और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? Rupees one sixty eight, one sixty eight x. ये एक्स अभी हमारा बचा हुआ ना। तो क्या है? Selling price of shirt material क्या आया अभी? Rupees one sixty eight x. अब हम सेलिंग प्राइस निकालेंगे ट्राउज़र मटेरियल का। सेम वही फॉर्मूला लगाएँगे, hundred plus profit percentage upon में हंड्रेड इंटू सीपी। तो हंड्रेड की जगह हंड्रेड आ जाएगा। प्रॉफिट इस पे कितना था? टेन परसेंट अपॉन में हंड्रेड, इसका कॉस्ट प्राइस कितना निकला था? वन एटी एक्स। यहाँ पे भी दोनों को प्लस कर लो, वन वन टेन अपॉन में hundred into one eighty. Zero से ज़ीरो कट जाएगा। अब इसको आप काट सकते हो, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगी यहाँ पे, दोनों ये मल्टीप्लाई हो जाएँगे तो हमारा आ जाएगा वन नाइनटी एट एक्स। तो ये आ गया selling price of trouser material, one ninety eight x आ गया। अब हमारे पास आएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, हमारा जो शर्ट का जो सेलिंग प्राइस था और जो हमारा ट्राउज़र का सेलिंग प्राइस था, दोनों को मिला के उसको जो प्रॉफिट हुआ था, यानी कि दोनों का जो प्रॉफिट था, यह हमारा शर्ट का प्रॉफिट है, जो हमारा ट्राउज़र का जो हमारा प्रॉफिट हमने इसमें निकाला था, तो दोनों को मिला के जो उसको हुआ था thirty six hundred, thirty six thousand six hundred. तो ये दोनों को प्लस कर देंगे, three hundred sixty six x आ जाएगा, thirty six thousand six hundred यहाँ पे एक्स आ जाएगा, ये दोनों हमारे आपस में डिवाइड हो जाएँगे, तो ये हमारा कट जाएगा, सीधा हमारा आएगा हंड्रेड। थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स को थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स से कट करोगे वन पे जाएगा, दो जीरो की दो जीरो आ गई, तो कितना आ गया एक्स आ गया हमारा हंड्रेड आ गया। अब हम ट्राउजर मटेरियल बता देते हैं क्योंकि उन्होंने हमें ट्राउजर का मटेरियल पूछा था।
ट्राउजर मटेरियल कितना था? टू एक्स, तो यानी कि टू इंटू हंड्रेड कितना आ गया? टू हंड्रेड मीटर। यानी कि उन्होंने ट्राउजर का मटेरियल कितना खरीदा था? Two hundred metre. यहाँ पे हमारा जो सेलिंग प्राइस था शर्ट मटेरियल का और जो ट्राउजर मटेरियल का जो सेलिंग प्राइस हमने निकाला था, उन दोनों को प्लस करके हमें जो है इससे डिवाइड करना है, तो हमारा एक्स निकल आएगा। और एक्स निकलने के बाद जो हमारा ट्राउजर मटेरियल टू एक्स था, एक्स की जगह पे हंड्रेड वैल्यू रख के हमारा जो हमें पता चल जाएगा। उन्होंने हमसे यही पूछा था कि हमें बताना है कि जो ट्राउजर मटेरियल है, how much trouser material did he buy, उसने कितना ट्राउजर मटेरियल जो है वो परचेज किया है, तो 200 मीटर। क्वेश्चन नंबर 8 देखेंगे, half of the herd of deer are grazing in the field and three fourth of the remaining are playing nearby. यानी कि यहाँ पे क्या है, एक हिरणों का झुंड है, ठीक है। Half of the herd, herd के अंदर, झुंड के अंदर जितने भी हिरण है उसमें से आधे क्या कर रहे हैं, ग्रेसिंग कर रहे हैं खेत के अंदर। अब जो आधे बच गए हैं उसमें से जो थ्री फोर्थ है वो खेल रहे हैं और जो बाकी के नौ बच गए हैं वो पानी पी रहे हैं पौंड में। तो बताना है कि जो हिरणों की संख्या है वो कितनी है, टोटल जो हिरण है वो कितने हमें वो बताने हैं। तो हमें नहीं पता कितने हिरण है, तो हम इसको मान लेंगे X. Let the number of deer is herd is X. Number of deer grazing in the field, उन्होंने क्या बोला था, जितने भी हिरन है उसमें से आधे, यानी कि एक्स का हाफ क्या हो गया, एक्स अपॉन टू, उसमें से आधे ग्रेसिंग कर रहे हैं। और number of deer playing nearby, यानी कि अगर देखो एक्स में से आधा कितना हो गया, एक्स अपॉन टू, और कितना बचेगा, एक्स अपॉन टू बचेगा। अगर मान लो यहाँ पर हमारे पास हंड्रेड टोटल हिरन है, अगर उसमें से फिफ्टी हिरन पानी पी, फिफ्टी हिरन जो है ग्रेसिंग कर रहे हैं, तो कितने बचेंगे, फिफ्टी ही बचेंगे ना हमारे पास, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पर टोटल हमारे पास एक्स हिरन है, एक्स में से जो है एक्स अपॉन टू, यानी कि आधे हिरन जो है ग्रेसिंग कर रहे हैं, तो आधे कितने बचे, एक्स अपॉन टू ही बचे। तो यहाँ पर हमने एक्स अपॉन टू का ही थ्री फोर्थ निकाला है, क्योंकि उन्होंने बोला था कि जितने आधे बच गए हैं उसमें से जो थ्री फोर्थ है वो प्लेइंग कर रहे हैं, आधे का थ्री फोर्थ, तो कितना हो जाएगा, थ्री को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री एक्स अपॉन में फोर इंटू टू एट, ठीक है, थ्री अपॉन एट एक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास हिरन है एक्स, आधे ग्रेसिंग कर रहे हैं और थ्री अपॉन एट एक्स जो है वो प्लेइंग कर रहे हैं। और कितने हैं जो पानी पी रहे थे वो हम यहाँ पे लिख देंगे, number of deer drinking water equal nine, nine जो है रेस्ट ऑफ नाइन जो थे वो पानी पी रहे थे, तो टोटल कितने हो गए, हाफ जो थे ग्रेसिंग कर रहे हैं, थ्री अपॉन एट एक्स वो क्या कर रहे थे, प्लेइंग कर रहे हैं, नाइन पानी पी रहे हैं, और टोटल हमारे पास जो है वो इन सबको प्लस करके एक्स हिरन है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको पहले हम सॉल्व कर लेंगे। नाइन हमारा आ जाएगा इधर और क्या आएगा, एक्स वाले सारे हमारे इधर चले जाएँगे। तो हमारा ये है एक्स अपॉन में वन मान लो, ये प्लस का है इधर आके ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का इधर आके ये माइनस का हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे हमारा आ गया नाइन। इन सबका अगर हम एलसीएम लेते हैं, क्योंकि बीच में माइनस करना है, तो हमारा आएगा एट। अब नीचे वाले डिजिट से आप सबको डिवाइड करना, जो आंसर आएगा ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करना, तो आ जाएगा एट एक्स, फोर एक्स और थ्री एक्स। तो यहाँ पे आ गया हमारा नाइन, इसको सॉल्व कर लेते हैं हम। अब देखो यहाँ पे जो एट एक्स, फोर एक्स और थ्री एक्स है, यहाँ पर ये जो इसके साथ डिवाइड हो रहा है, तो ये यहाँ जाके इसके साथ क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो हमारा हो जाएगा नाइन इंटू एट इक्वल आ जाएगा हमारा, यहाँ पे इन दोनों को माइनस माइनस को प्लस कर लो, कितना आ जाएगा eight x minus seven x. इन दोनों को हमने जब प्लस कर दिया तो नाइन एट से कितना हो जाएगा सेवेंटी टू। एट एक्स में से सेवन को माइनस करेंगे तो एक्स, यानी कि सेवन एक्स की वैल्यू क्या आ गई सेवेंटी टू, यानी कि टोटल कितने डियर हो गए सेवेंटी टू डियर हो गए। हमें यही तो निकालना था इसके अंदर। The number of deer in the herd, यानी कि जो झुंड में जो थे कितने हिरन थे सेवेंटी टू हिरन है। ठीक है, ये हो गया हमारा क्वेश्चन एट। क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे। A grandfather is ten times older than his granddaughter, यानी कि जो ग्रैंडफादर हैं अपनी ग्रैंड डॉटर से टेन टाइम्स ज्यादा ओल्डर हैं। यहाँ पे तो टाइम्स के हिसाब से बता दे कि टेन टाइम्स ज्यादा ओल्डर है, और यहाँ पर उन्होंने ये भी बता दिया कि वो जो है he is also fifty four years older her, यानी कि अपनी ग्रैंड डॉटर से फिफ्टी फोर इयर्स ओल्डर है वो। तो फाइंड देयर प्रेजेंट एज, हमें ग्रैंड डॉटर की जो है वो प्रेजेंट एज इसमें फाइंड करनी है। अब देखो यहाँ पे जो उसकी प्रेजेंट एज हो हम डॉटर की क्या मान लेंगे, ग्रैंड डॉटर की, let the present age of granddaughter x years. अब उन्होंने बोला है कि जो ग्रैंड फादर है वो उससे टेन टाइम्स बिगर ओल्डर है, तो एक्स का टेन टाइम कितना हो जाएगा ten x. Then the present age of grandfather is ten x. अब उन्होंने दो तरह से ना ग्रैंड फादर की एज बता रखी है, तो ये बता रखा है कि वो टेन टाइम ज्यादा ओल्डर है, साथ में उन्होंने ये भी बता रखा है कि जितनी ग्रैंड डॉटर की जो एज है उससे वो फिफ्टी फोर ईयर्स भी ओल्ड है। तो उसको हमने दो तरीके से लिख दिया, टेन टाइम भी और जितनी ग्रैंड डॉटर की एज है उससे फिफ्टी फोर ईयर्स वो ओल्ड है। ठीक है, तो एक्स प्लस फिफ्टी फोर हो गया। तो यहाँ पे हमारा आएगा ten x equal x plus fifty four, जो उसके ग्रैंडफादर की एज टेन टाइम इक्वल, दोनों बराबर है ना, कि ये जो है एक्स प्लस फिफ्टी फोर है। तो यहाँ पे हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, टेन एक्स माइनस इधर आके ये एक्स प्लस का माइनस हो जाएगा, इधर आ जाएगा फिफ्टी फोर, तो आ जाएगा हमारा नाइन एक्स फिफ्टी फोर। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा एक्स मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके हमारा ये डिवाइड हो गया, कट जाएगा, सिक्स पे चला जाएगा। तो एक्स क्या आ गया सिक्स, <clears throat> यानी कि उसके जो ग्रैंड डॉटर की जो एज है अभी वो कितनी है, सिक्स इयर्स है, क्योंकि हमने क्या माना था उसकी ग्रैंडफादर की एज को सिक्स ईयर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे the present age of granddaughter equal six years, क्योंकि वो एक्स थी। The Present age of grandfather कितनी है? टेन एक्स ईयर्स, है ना। तो टेन इंटू सिक्स कितना हो जाएगा? सिक्सटी ईयर्स, यानी कि जो उसके ग्रैंड डॉटर है वो सिक्सटी ईयर्स की है और जो ग्रैंड, ग्रैंड फादर जो है वो सिक्सटी ईयर्स के, ग्रैंड डॉटर है सिक्स ईयर्स की। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर टेन है Aman age is three time his son age. Aman की जो एज है वो उसके सन की एज से थ्री टाइम है। टेन ईयर एगो, दस साल पहले, he was five time his son age. दस साल पहले जो उसकी उम्र थी अपने सन से फाइव टाइम ज्यादा थी। फाइंड देयर प्रेजेंट एज। हमें दोनों की क्या करनी है, प्रेजेंट एज जो है वो फाइंड करनी है। तो पहले हम लिखेंगे let the present age of Aman son. Aman का जो बेटा है उसकी एज को हम मानते हैं एक्स ईयर, ठीक है, X years. Then the present age of Aman, क्योंकि जो अभी उसकी एज है वो जितनी उसके सन की एज है उससे थ्री टाइम है, यानी कि थ्री एक्स हो गया। Aman son age is ten year ago. Ten year कितनी थी अमन से जो है वो क्या था, अ, अमन सन एज इज, अमन के जो बेटे की एज थी वो दस साल पहले कितनी थी, जितनी उसकी अभी एज होगी उसमें माइनस टेन कर दो। दस साल पहले अमन की एज उतनी होगी ना अमन के सन की एज। ये हमारा, ये क्या है, अमन के सन की एज है और ये अमन की एज है, ये उसके बेटे की एज है, ये उसकी एज है। तो दस साल पहले अगर हम अमन के सन की एज देखें तो जितनी अमन की एज है उससे माइनस टेन होगी, ठीक है। अमन एज टेन ईयर और अमन की एज दस साल पहले क्या थी, ये उसके बेटे की एज है दस साल पहले, ये अमन की एज है दस साल पहले। अमन की जो एज है वो दस साल पहले जितनी उसकी अभी एज है उससे माइनस टेन होगी। सिंपल बात है ना। दस साल पहले क्या होगा, अगर अभी, अगर कोई अभी बीस साल का है तो दस साल पहले वो कितना होगा, तो बीस में से दस को ही माइनस करेंगे ना। तो यहाँ पे हमने यही किया, जितनी सन की एज है दस साल पहले एक्स माइनस टेन, जितनी अमन की एज है दस साल पहले थ्री एक्स माइनस टेन, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू इक्वेशन हमारा आ जाता है three x minus ten equal five x minus ten. ये हमारा फाइव कहाँ से आया, फाइव देखो उन्होंने हमें क्या बोला है, एक्स माइनस टेन हमारा कितना है, अमन की जो एज है दस साल पहले, अमन की जो एज यहाँ पे लिखी हुई है ना, जो अमन की एज है दस साल पहले वो क्या लिखी हुई है, उस टाइम पे जो उसके फादर की एज थी वो फाइव टाइम्स थी, ठीक है, फाइव टाइम्स उससे क्या थी, ten years ago he was five time his son age. तो अमन की एज जो थी पांच साल पहले उसके बेटे से पांच गुना ज्यादा थी। तो दस साल पहले तो उसके बेटे की एज एक्स माइनस टेन थी, तो उसका फाइव टाइम कितना हो गया, फाइव लिखेंगे हम साथ में।
तो थ्री एक्स माइनस टेन हमारा इधर आ जाएगा, यहाँ पे हमारा ब्रैकेट हो जाए, ओपन हो जाएगा, five into x five x और फाइव इंटू टेन फिफ्टी हो जाएगा। तो ये आ गया हमारा थ्री एक्स माइनस, इधर आके ये माइनस का हो गया, प्लस का था, यहाँ पे ये हमारा माइनस का था, इधर आके ये हमारा ये प्लस का हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा माइनस फिफ्टी है, तो हमें यहाँ पे माइनस फिफ्टी लिख रहा है, ये माइनस का फिफ्टी है ना, माइनस फिफ्टी प्लस टेन, यहाँ पे दोनों को माइनस कर देंगे तो माइनस टू एक्स आ जाएगा, यहाँ पे दोनों को प्लस माइनस माइनस करेंगे तो माइनस फोर्टी, माइनस से माइनस हमारा कट जाएगा। अब यहाँ पे हमारा एक्स आ जाएगा, ये इधर मल्टीप्लाई हो रहा है तो इधर आके इसके साथ डिवाइड हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा। यानी कि एक्स जो है, यानी कि जो अमन के सन की एज जो हमने एक्स मानी थी वो आ गई हमारी ट्वेंटी ईयर्स। ठीक है, अब हम यहाँ लिख लेंगे present age, present age of Aman son equal twenty years. अभी जो अमन की एज है वो ट्वेंटी ईयर्स है, और present age of Aman three times ज्यादा थी ना उसकी एज से, तो थ्री एक्स हमने माना था इसको, तो थ्री इंटू ट्वेंटी कितना हो गया, सिक्सटी ईयर्स। अभी जो है अमन की एज कितनी है, अमन की एज है सिक्सटी ईयर्स और अमन के सन की ट्वेंटी ईयर्स। यहाँ पे हमारी जो एक्सरसाइज है टू पॉइंट फोर कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.